Hello friends, welcome to my channel BSc nursing theory. और हम कर रहे हैं पीजीआई के अकॉर्डिंग अपने क्वेश्चन पेपर सॉल्व। तो आज का हमारा टॉपिक है anti asthmatic drug. ये हमारे फार्मा के पेपर में बहुत बार पूछा जाता है, या तो एग्जैक्ट हमारे पास यही क्वेश्चन आ जाता है कि anti asthmatic ड्रग क्या होते हैं। समटाइम हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है कि bronchial asthma की फार्माकोथेरेपी लिखो, या फिर हमारे पास क्वेश्चन आ जाता है barbiturates के बारे में बताओ, या फिर किसी भी सेंस में हमारे पास ये क्वेश्चन आ सकता है। यूजुअली पीजीआई रोहतक में क्वेश्चन पूछा जाता है। और एक स्पेशल रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ऐसी वीडियोस और मिलेंगी पीजीआई रोहतक के एग्ज़ाम पैटर्न के अकॉर्डिंग कैसे आपको पेपर अटैम्प्ट करना है, सेम वैसे कि वैसे आपकी पैटर्न में आपको वीडियोस मिलेंगी। और अगर मेरा चैनल पसंद नहीं आता है तो डिसलाइक कीजिए और प्लीज़ comment करके बताइए कि मैंने क्या मिस्टेक की है। Then start करते हैं हम हमारा टॉपिक bronchial asthma. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो bronchial asthma क्या है, एक हमारी रेस्पिरेटरी डिजीज़ होती है जिसके अंदर क्या है, contraction of bronchial smooth muscles की वजह से क्या है, इम्पेयरमेंट हो जाता है हमारी एयर फ्लो के अंदर। सिर्फ इसी वजह से नहीं, म्यूकोजल एडिमा की वजह से, या फिर जो हमारा ब्रोंकियल सिक्रीशन है या फिर ब्रोंकियल म्यूकस सिक्रीशन है वो अगर इंक्रीज़ हो जाए, म्यूकोजल एडिमा हो जाए, या ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो जाए, उसकी वजह से क्या है हमारा एयर फ्लो जो है वो इम्पेयर्ड हो जाता है और उसी की वजह से हमें क्या है ये डिजीज़ कंडीशन हो जाती है, that is called bronchial asthma. और इसी को ट्रीट करने के लिए हम क्या है anti asthmatic drugs लेते हैं। तो ये दो टाइप से हो सकता है मेनली, और एक थर्ड टाइप इसका है जो सीवियर कंडीशन में हम इसको बोलते हैं स्टेटस अस्थमेटिकस। नॉर्मली तो ये दो ही टाइप्स में होता है, एक्यूट एंड क्रॉनिक, बट अगर सीवियर हो जाता है तो हम इसको क्या बोल देते हैं, स्टेटस अस्थमेटिकस। एक्यूट की बात करें तो इसके अंदर क्या है, डिसफंक्शन हो जा डिसफंक्शन डिस्निया हो जाता है विथ एक्सक्रीटरी वीजिंग, सिर्फ वीजिंग साउंड प्रोड्यूस होने लग जाएगी। और क्या है, डिस्निया, ब्रीथिंग ब्रीथ में ब्रीथिंग में प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। क्रॉनिक के अंदर बात करें तो कॉन्टिन्यूस वीजिंग होती है और ब्रेथलेसनेस भी हो जाती है कफ के साथ विद म्यूकोइड स्पुटम। इसके अंदर क्या है, स्पुटम भी आना शुरू हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, देन हमारे पास आती है इस ड्रग की क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन की अगर बात करें हम anti asthmatic ड्रग की क्लासिफिकेशन की, तो फाइव टाइप्स में हमने इसको क्लासीफाई किया है, फाइव टाइप्स में। तो क्या है, सबसे पहला टाइप हमारे पास क्या आता है, ब्रोंकोडायलेटर। दूसरा क्या है, एंटी कोलिनर्जिक। थर्ड वन हमारे पास क्या है, mast cell stabiliser. Mast cell आपने पढ़ा होगा, फैगोसाइटिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो मास्ट सेल स्टेबलाइजर भी हम देते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड भी हम देते हैं। फिफ्थ वन हमारे पास है एंटी हिस्टामिन्स। ब्रोंकोडायलेटर के अंदर हम दो टाइप्स में इसको और डिवाइड कर रहे हैं, एक तो है adrenergic agonist and second one is methyl xanthines, methyl xanthines. ठीक है फ्रेंड्स, ये फाइव टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन हमने की है हमारी bronchial asthma की ड्रग्स की या फिर anti asthmatic drugs की। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट।